R one five M R one five V four को इंडियन डीलर मार्केट में आए हुए दो साल पूरे होने वाले हैं, क्योंकि यामाहा ने R one five V four को 2021 सितंबर में लॉन्च किया था और आजकल यामाहा अपनी बाइक्स को टाइम टू टाइम Upgrade भी कर रही है और इमिशन नॉर्म्स की वजह से भी बाइक्स के अपडेट आजकल जल्दी आ जाते हैं। सो यामाहा बिल्कुल R one five V four R one five M को दो साल पूरे होने के बाद इसका एक नया मॉडल लेके आ सकती है और यामाहा से हम ये एक्सपेक्ट भी कर सकते हैं क्योंकि यामाहा इंडिया में आजकल काफ़ी अच्छे से काम कर रही है और यामाहा की बाइक्स भी इंडिया में आजकल काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी कर दी आ रही हैं। सो अगर आप R one five V four R one five M का कोई नया मॉडल एक्सपेक्ट कर रहे हो यामाहा से, आर वन फाइव का जो नया मॉडल होगा यानी कि R one five V five, इस बाइक का फिफ्थ जनरेशन मॉडल, उसके अंदर क्या नया आ सकता है, R one five V four में अभी क्या कमियां हैं जिनको यामाहा को आर वन फाइव के नए मॉडल के अंदर पूरा करना चाहिए। तो बी एस सिक्स नॉर्म्स की वजह से बाइक की पावर अब काफ़ी डिक्रीज हो चुकी है और R one five V three की जो परफॉर्मेंस थी वो R one five V four के अंदर बिल्कुल नहीं है। सो यामाहा को एक तो इस बाइक की पावर के ऊपर काम करना चाहिए, या तो यामाहा को इस बाइक में दो सौ सीसी का इंजन देना चाहिए, क्योंकि आजकल R one five V four R one five M का प्राइस भी काफ़ी हो गया है। आप मार्केट में R one five V four लेने जाओगे तो आपको बाइक का प्राइस दो लाख रुपए से भी ज़्यादा मिलेगा और इस प्राइस में आजकल R S two hundred, Gixxer S F two fifty, R C two hundred ये बाइक्स भी अवेलेबल हैं, यानी कि आप दो सौ सीसी की और दो सौ पचास सीसी की बाइक्स भी परचेज कर सकते हो इस प्राइस में। सो आजकल जैसे बाइक्स का प्राइस बढ़ता जा रहा है उसके अकॉर्डिंग यामाहा को या तो इस बाइक के अंदर थोड़ा बड़ा इंजन देना चाहिए या फिर इस बाइक की पावर बढ़ानी चाहिए, क्योंकि ये R one five V three की जितनी पावरफुल नहीं है और इसकी परफॉर्मेंस वैसे नहीं है जैसे R one five V three की थी। यानी कि बाइक का जो इनिशियल एक्सेलरेशन है, पिकअप है, वो थोड़ा सा और बेटर होना चाहिए, क्योंकि Gixxer S F two fifty, R C two hundred और आर एस टू हंड्रेड इन बाइक्स का इनिशियल एक्सेलरेशन और पिकअप थोड़ा ज़्यादा अच्छा है। हालांकि वेरिएबल वाल्व एक्चुएशन टेक्नोलॉजी होने की वजह से आर वन फाइव की टॉप एंड परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छी है, लेकिन इस बाइक में उतना बड़ा इंजन नहीं है। एक सौ पचपन सीसी का इंजन है, जिसकी वजह से इसकी low end performance, initial acceleration उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। सो जो भी इस बाइक का नया मॉडल आएगा उसके अंदर या तो यामाहा को एक बड़ा इंजन देना चाहिए या फिर बाइक की पावर तो ज़रूर बढ़ानी चाहिए। और सेकंड पॉइंट ये है कि इस बाइक का राइडिंग पोस्चर काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव है, बहुत ज़्यादा ही एग्रेसिव है। काफ़ी स्पोर्टी, एरोडायनेमिक, एग्रेसिव डिज़ाइन और स्टाइल है इस बाइक का, जिसकी वजह से आजकल काफ़ी सारे राइडर्स हैंडल बार राइजर्स का यूज़ कर रहे हैं ताकि बाइक का राइडिंग पोस्चर थोड़ा कंफर्टेबल हो सके। और ये मॉडिफिकेशन आप में से काफ़ी सारे लोगों ने आर वन फाइव वी फोर में करवाई भी होगी। सो यामाहा को बाइक का राइडिंग पोस्चर थोड़ा सा कंफर्टेबल बनाना चाहिए। आर वन फाइव वी थ्री के मुकाबले आर वन फाइव वी फोर का राइडिंग पोस्चर और भी ज़्यादा एग्रेसिव है। सो या तो यामाहा इस बाइक में ऐसा कर सकती है कि एडजस्टेबल टाइप की upside down front forks offer कर सकती है ताकि राइडर अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग बाइक का राइडिंग पोस्चर एडजस्ट कर सके। सो बाइक में अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स तो आते ही हैं, लेकिन अगर यामाहा इस बाइक में एडजस्टेबल टाइप के सस्पेंशन दे देती है, यानी कि हैंडल बार अगर थोड़ा सा राइज हो सकता है, तो उससे राइडिंग पोस्चर थोड़ा सा कंफर्टेबल हो जाएगा। क्योंकि राइडिंग पोस्चर कंफर्टेबल ना होने की वजह से हम में से काफ़ी सारे लोग R one five V four purchase नहीं करते हैं और कोई और बाइक ले लेते हैं। और थर्ड पॉइंट ये है कि इस बाइक की जो एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट है उसका इल्यूमिनेशन उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, यानी कि वो उतना सफिशिएंट नहीं है, इसका इल्यूमिनेशन और थोड़ा सा बेटर होना चाहिए। सो या तो यामाहा इस बाइक में twin LED projector headlight offer कर सकती है, जिससे बाइक की हेडलाइट का इल्यूमिनेशन थोड़ा सा बेटर हो सकता है, क्योंकि बाइक की नाइट राइडिंग क्वालिटी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, हेडलाइट का इल्यूमिनेशन सफिशिएंट नहीं है। सो ये भी बेटर होना चाहिए बाइक के न्यू मॉडल में। और फोर्थ पॉइंट ये है कि बाइक के अंदर जो प्लास्टिक के पार्ट्स हैं, फाइबर की क्वालिटी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है जो एक बाइक के अंदर होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप दो लाख रुपए से भी ज़्यादा किसी बाइक के लिए स्पेंड कर रहे हो और उसकी फाइबर की क्वालिटी अच्छी ना हो तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है। बाइक में फाइबर की क्वालिटी थोड़ी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि आर वन फाइव के जो ग्रैब रेल्स हैं उनकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा ही खराब है। सो बाइक में फाइबर के पार्ट्स की बिल्ड क्वालिटी थोड़ी अच्छी होनी चाहिए। और फिफ्थ पॉइंट ये है कि यामाहा को इस बाइक में एलईडी इंडिकेटर्स और टीएफटी डिस्प्ले वाला इंस्ट्रूमेंट कंसोल इस बाइक के बेस वेरिएंट से देना चाहिए, क्योंकि बाइक का प्राइस अब बहुत ज़्यादा हो चुका है। सो जो Features R one five M के अंदर आते हैं, टीएफटी डिस्प्ले वाला इंस्ट्रूमेंट कंसोल, एलईडी इंडिकेटर्स, ये Features बाइक के बेस मॉडल में भी आने चाहिए, यानी कि बेस मॉडल से लेके टॉप मॉडल तक ये Features तो इस बाइक में स्टैंडर्ड होने चाहिए। और जो आर वन फाइव का नया मॉडल आएगा उसमें मोस्ट प्रोबेबली ये Features तो आ ही जाएंगे। सिक्स पॉइंट ये है कि आर वन फाइव का जो ग्लोसी ब्लैक कलर है, मेटेलिक ब्लैक कलर है, जिसका नाम टेक ब्लैक है, ये इंटरनेशनल टू व्हीलर मार्केट में तो अवेलेबल है लेकिन इंडिया में नहीं है। सो यामाहा को इस बाइक के टेक ब्लैक कलर ऑप्शन को इंडिया में भी प्रोवाइड कराना चाहिए। जो भी इस बाइक का नया मॉडल आएगा उसके अंदर ये टेक ब्लैक कलर ऑप्शन आना चाहिए, क्योंकि ये देखने में काफी ज्यादा अच्छा है। क्योंकि हमारे पास इंडियन टू व्हीलर मार्केट में जो इसका ब्लैक कलर है वो मैट ब्लैक है, ग्लोसी ब्लैक या फिर मेटेलिक ब्लैक नहीं है। सो ये वो सारे चेंजेस हैं जो आर वन फाइव के नए मॉडल के अंदर होने चाहिए और मोस्ट प्रोबेबली इस बाइक के न्यू मॉडल के अंदर ये Features आ भी जाएंगे। लेकिन दोस्तों R one five V four, R one five M का जो नेक्स्ट जनरेशन मॉडल होने वाला है वो या तो 2023 के एंड तक आएगा या फिर 2024 में जाके आएगा, जब इस बाइक को दो साल पूरे हो जाएंगे इंडियन टू व्हीलर मार्केट में। और बाइक का एक्स शोरूम प्राइस भी थोड़ा सा बढ़ेगा ही, क्योंकि हर मंथ बाइक के प्राइस बढ़ते जा रहे हैं। सो पाँच से दस हजार रुपए का डिफरेंस तो बाइक के प्राइस में आएगा ही। और आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं यामाहा से, ये भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, क्योंकि मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अब इस बाइक की पावर थोड़ी सी बढ़नी चाहिए, बाइक का राइडिंग पोस्चर भी थोड़ा अच्छा होना चाहिए, बाइक की हेडलाइट का इल्यूमिनेशन भी बेटर होना चाहिए, बाइक के फाइबर्स की बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए और टीएफटी डिस्प्ले वाला इंस्ट्रूमेंट कंसोल और एलईडी इंडिकेटर्स इस बाइक के बेस मॉडल से आने चाहिए। साथ ही बाइक में टेक ब्लैक कलर ऑप्शन भी आना चाहिए इंडियन टू व्हीलर मार्केट में। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.